PG welcomes you in PG point. BEd वालों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी, बिहार में एक लाख शिक्षकों की रिक्तियां अगले महीने आएंगी। समझ लीजिए पहले और अभी से ही पढ़ना कर दीजिए शुरू। अब बीएड, बीटीसी और इन सबको करके रोना करिए बंद, क्योंकि जो पहले आपको वैकेंसी मिल रही है उसको ग्रैब करिए। छठी से बारहवीं कक्षा के शिक्षकों के करीब एक लाख पदों पर नियुक्ति के लिए अक्टूबर में बिहार लोक सेवा आयोग विज्ञापन निकालेगा और इस बहाली के लिए आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों की परीक्षा नवंबर में ले ली जाएगी। यानी कि आपका एग्जाम कब हो जाएगा? ये वाला नवंबर में हो जाएगा। मंगलवार को आयोग और शिक्षा विभाग के पदाधिकारियों की हुई बैठक में नई शिक्षक नियुक्ति और वर्तमान में चल रही बहाली प्रक्रिया को लेकर के विभिन्न मुद्दों पर विचार विमर्श हुआ। मिली जानकारी के अनुसार कक्षा छः से आठ जी बीएड वाले सावधान रहें, सतर्क रहें। क्लास सिक्स टू एट्थ तक जो टीचर्स बनना चाहते हैं उनके लिए बावन हजार पदों की बहाली का विज्ञापन निकालेगा। वहीं क्लास जो नाइन्थ और टेंथ और इलेवेंथ और ट्वेल्थ यानी tgt pgt के शिक्षकों के पदों का आकलन वर्तमान में नियुक्ति पूरी होने के बाद किया जाएगा। विभाग के पदाधिकारी अनुमान लगाते हैं कि नौ से बारह तक में भी पचास हजार पद हो सकते हैं। इस तरह करीब एक लाख नए पदों की नियुक्ति का विज्ञापन निकलेगा। आयोग ने विभाग से कहा है कि कक्षा छः से आठ तक का सिलेबस उपलब्ध करा दें, मतलब क्लास सिक्स टू एट्थ का आपको सिलेबस बहुत जल्दी मिल जाएगा, उसके अनुरूप प्रश्न पत्र तैयार करने की दिशा में काम किया जा सके। मालूम हो कि वर्तमान में एक लाख सत्तर हजार चार सौ इकसठ पदों पर चल रही है जो आपकी बहाली है, और इस प्र, इस प्रक्रिया में कक्षा छः से आठ के शिक्षक के पदों को शामिल नहीं किया गया था। बैठक में बीपीएससी अध्यक्ष अतुल प्रता-, अतुल प्रसाद जी ने शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक जी, माध्यमिक शिक्षा निदेशक कन्हैया श्रीवास्तव जी, प्राथमिक शिक्षा निदेशक पंकज कुमार जी और आयोग के सचिव रवि भूषण जी भी मौजूद रहे थे। तो कहने का आशय ये है कि बीएड वाले जो अभ्यर्थी हैं उनसे मेरा सिर्फ और सिर्फ यही बात कहनी है कि आप अपनी लड़ाई भी लड़िए, लेकिन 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 भैया जहां आपको वैकेंसी मिल रही चुपचाप पार्टिसिपेट करो। ये बहुत सही समय चल रहा है कि आप एक जॉब को ले सकते हैं, तो इसलिए हंड्रेड परसेंट जी एस तो इनके में पूछी जाएगी और आपकी सब्जेक्ट के कमांड होनी चाहिए। इसलिए आप एनसीईआरटी को घोल के मैम क्या पढ़ें, अब आपके दिमाग में होगा मैम क्या पढ़ें, अगर साइंस सब्जेक्ट है तो साइंस की उठाओ आज से एनसीईआरटी क्लास सिक्स टू एट्थ तक फटाफट से पढ़ डालो, इवन टेंथ तक पढ़ डालो। उठाओ फटाफट से मैथ्स है सब्जेक्ट्स, मैथ्स पढ़ डालो सिक्स टू टेंथ तक, एनसीईआरटीज पढ़ डालिए आप। उसके बाद में अभी तो डिटेल सिलेबस जैसे ही जारी होगा वो मैं वीडियो बना दूंगी, लेकिन अभी क्या करना है, आज और अभी से आपको एनसीईआरटी पढ़नी है, जीएस पढ़ना है। ये तो कॉमन सब्जेक्ट्स के टॉपिक है ना, ये तो पूछे ही जाने। ठीक, ये आप देख पा रहे हैं कि <clears throat> अक्टूबर में मिडिल स्कूलों में बावन हजार की शिक्षकों की नियुक्ति होगी, यही बात बताई गई है। इसमें बीएड वालों को भी पूरा मौका मिलेगा। ठीक, उसके बाद में बिहार में बीएड की डिग्री रखने वाले नहीं बन पाएंगे प्राथमिक शिक्षक, ये तो खैर इसमें इनकी गलती नहीं है, इन्होंने पूरे प्रयास किए हैं बिहार में। बिहार में तो मतलब सच में बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, लिटरली बहुत खुशी होती है ये सब देख के। खैर तो देखो, जो बीती ताई बिसारी है आगे की सुध देखिए, कहावत कही गई है, है ना। और दो पैरों में नाव रखेंगे तो क्या फायदा है कि भटक जाएंगे, एक पैर में अपना मतलब एक नाव में पैर रख करके चलो कहते हैं ना, दो नावों में पैर रखोगे तो नहीं नैया पार लग पाएगी, तो इसलिए एक नाव में पैर रखिए। तो कहने का आशय सिंपल सा ये है कि आप अपने एक जो है वैकेंसी को टारगेट बनाइए, उसी की प्रिपरेशन शुरू करिए, उसी के अनुसार अपनी तैयारी करिए। अगर आप बीएड कर चुके हैं तो आपके लिए ये बहुत सुनहरा मौका होने वाला है, क्योंकि बावन हज़ार पद कम नहीं होते। ठीक है, तो ये थी एक छोटी सी जानकारी। मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो के माध्यम से। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा, हमेशा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कभी अपने लिए तो कभी अपनों के लिए। Till then take care, bye bye. और अगर आपको कोई डाउट है तो आप हमारे Instagram ID PG point official पे हमको मैसेज कर सकते हैं। PG Point के नाम से हमारा टेलीग्राम चैनल है, आप हमसे वहाँ से भी जुड़ सकते हैं। इंस्टाग्राम पे अगर आप फॉलो करते हैं तो आप हमसे डायरेक्ट बात भी कर पाएंगे ये मैसेज के थ्रू। तो धन्यवाद, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो के माध्यम से।